मास लगाना हमारे लिए अनिवार रहे है क्योंकि हम इस करोना की महामारी में मास लगा के ही जीच सकते हैं अपने परिवार को और अपने आपको शुरक्षित रखने के लिए हमें मास लगाना जरूरी है ये बड़े दुखी बात है कि मैं भार देखता हूँ कि कोछ लोग मास नहीं लगा के रखते हैं इसलिए मेरी आपसे हाँ जोड़के अपील है कि मास लगाए रखे और देश को बचाए रखे आपसे भी उमीद करूँगों कि आप सभी भी मास लगाए अपने आसपास और अपने घर को सुरक्षित रखे मास का इस्तमाल करे और देश को बचाए वीशु को बचाए जब दिव्यांग लोग इस चीज़ को समझ रहे हैं तो आप में क्या कमी है कहना चाहूंगा कि मास्क का ज्यादा स्यादा यूज किया जाए जिससे हम पूरे इसको बचाए जा सके और जहां हो सके डिस्टेंस मनाए जाए डिस्टेंस में रहा जाए पालन किया जाए दूसरा हम जैसे दिव्यांग लोग लगा सकते हैं तो हम नॉर्मल को भी सला देते ह कहिए देखते हैं और कोई व्यास नहीं लगाता तो उसको भुला कर समझाते हैं पुरा माश के बारे में जानकारी कि मास लगाने के क्या-का फाइदे कई जनों के हमने भी बोला है कि मास लगा लिजे वो कहते हैं हम मास क्या जूरत मास लगाना ऐसी सही है तुम के भाई अपने देश की नर रख्षा करें अपने घरवालों की तो रख्षा करो इसमें मास लगा के आपके लिए सुरच्चित रहागा और आपके परिवार के दो शुड़ी है क्योंकि उससे हम कोरोना से वह सकते हैं और विन प्रकार की बिमारियों से बसकते हैं दूसर नंबर यह पूर संसार में फैली हुई है यह माहामारी का रूप ले चुकी है पहले कि छोटे एक देश से चली थी आए हमारे सब लोगों हम देखते हैं कि लोग मास्क नहीं लगा रहे, थोड़ा उसको फैसन से आउट ओफ वो समझ रहे हैं, अगर जब हम दिव्यांग लोग मास्क लाए सकते हैं, तो वो सब लोग क्यों नहीं लाए सकते हैं, जिससे कि हमारे देश में मामारी को रोका जा सकते हैं। मास्क लगाना बहुत जुरूरी है, देश के लिए, अपनी जन्ता के लिए, और भुजरुकों के लिए, ताकि उनको बिमारे ना फैले।